अस्सलाम अलेकुम friends, welcome to my channel again तो friends, आज हम बनाते हैं गर्मी के दिनों में इफ्तार के वक्त पे गले को ठंडा करने वाला ठंडा ठंडा मिलक्षेक, watermelon milkshake तो चलिए दोस्तों आज हम बनाते हैं एक ठंडा ठंडा मिलक्षेक, watermelon milkshake इसके लिए हमको चाहिए 1 cup watermelon D-seeded, 2 scoop vanilla ice cream, 1 tablespoon sugar, जरूरत के हिसाब से हम milk डालेंगे, इसमें आधा cup पढ़ जाए, आधा cup milk, half cup, और उसके बाद थोड़ा सा vanilla essence उसकी खुश्बू को अच्छा करने के लिए. अब हम जो है, एक mixer grinder में, juicer के अदर, जो है, 1 cup watermelon जो D-seeded रखे थे वो डालेंगे, यह ice cream जो है, 2 scoop वो डाल देंगे, 1 tablespoon के करीब हम sugar डालेंगे, यह teaspoon है, इसमें मैंने 2 and half डाली गए, उसके बाद इसमें थोड़ा सा vanilla डालेंगे, तक्रीबन half teaspoon के करीब, और half cup से one cup के करीब, जो है, हम milk डालेंगे, और अब इसको grind कर लेंगे, अब आप देख सकते हैं, यह milkshake जो है, मैंने grind कर लिया है, अब इसको serve करते हैं, अब जो है, हम इसको serve करते हैं, किसी अच्छे से फूपसूरत से glass में, अब थोड़े से हम इसके अंदर watermelon के pieces भी डाल देते हैं, थोड़ी सी slice, watermelon के, अब उसके बाद जो है, इसके पर एक ice cream का, एक vanilla ice cream का, एक scoop डालेंगे हम, अब जो है, इसके उपर थोड़े से slices, watermelon के डाल देते हैं, गार्निशिंग के लिए, यह हमारा watermelon milkshake ready है, रमजान के इस महीने में गर्मी के वक्त पे, इफ्तार के वक्त पे जब आपको गर्मी लग रही हो, यह थंदा-थंदा milkshake आपको बहुत मजा देगा, बहुत अच्छा लगेगा, इसको घर पर ज़रूर बनाईए, तो कैसा था watermelon milkshake, जरूर बनाईए और comment कीजिए, इस recipe को like कीजिए, share कीजिए, और sweet and spicy को subscribe जरूर कीजिए,